हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज हम चैप्टर करने वाले हैं Animal Shelters. Animal Shelters, अभी हमने पढ़ा कि घरों के बारे में, घर कैसे होते हैं, हम लोग घरों में रहते हैं, किस किस टाइप के घर होते हैं। अब व्हाट अबाउट एनिमल, जो बेचारे एनिमल्स होते हैं वो कहाँ रहते हैं, उनके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। Just like us, animals too need protection from heat, cold, rain and wild animals. They also need a shelter. जैसे हमें गर्मी सर्दी से बचने के लिए घर चाहिए होता है, वैसे ही जो एनिमल्स होते हैं उनको भी गर्मी, सर्दी, रेन और वाइल्ड एनिमल से बचने के लिए एक शेल्टर चाहिए होता है। They also need a shelter. इसलिए उनको किसकी ज़रूरत होती है? एक शेल्टर की। The shelters in which they live have different names. अब अलग-अलग एनिमल अलग-अलग शेल्टर में रहते हैं, अलग-अलग नाम से उनको जाना जाता है। जैसे the lion lives in a den. एक लायन, शेर कहाँ रहता है? डेन में, गुफा में। The snake lives in a hole. Snake कहाँ रहता है? होल में, यानी कि बिल बनाकर होल में रहता है। Bees live in a hive. Bees यानी मधुमक्खियां जो होती हैं वो अपने छत्ते में रहती हैं। Birds live in nests. जो बर्ड्स हैं, पक्षी हैं, वो कहाँ रहते हैं? अपने घोंसले में रहते हैं। The dog lives in a kennel. और डॉग कहाँ रहते हैं? उनके कैनल में। उनका जो शेल्टर होता है, छोटा सा पप्पी हाउस रहता है, वहाँ पर डॉग रहते हैं। The cow lives in a shed. गाय कहाँ रहती है? शेड में, यानी एक शेड बना होता है उसमें गाय रहती है। Hens live in a coop. Hen यानी मुर्गी के जो घर होते हैं उनको क्या कहते हैं? Coop. And the horse live in a stable. घोड़ा कहाँ रहता है? स्टेबल में रहता है। The rabbit lives in a burrow. Rabbit कहाँ रहते हैं? वो एक अपना बिल बना लेते हैं, उसको बुरो कहते हैं। जमीन खोद खोद कर वो एक बुरो बनाते हैं, उसमें खरगोश रहते हैं। And fish live in water. और मछली कहाँ रहती है? सबको पता है मछली जल की रानी है, तो मछली कहाँ रहती है? वाटर में। Now here is a classroom activity. Fill in the blanks. I am Joe, the lion lives in a, कहाँ रहता है जो? जो एक लायन का नाम है, कहाँ रहता है वो? D E N, den. I am the little red hen, I live in a hen कहाँ रहती है? ये आप लिखोगे।
इसी तरीके से जो फिश होती है वो कहाँ रहती है, ये आप लिखोगे alphabets. And I am the busy bee, I live in, और मधुमक्खी कहाँ रहती है, ये अभी आप पढ़ चुके हो चैप्टर में, तो इनके आप स्पेलिंग्स लिखोगे। ओके, आई होप बच्चों आपको ये चैप्टर समझ आया होगा। फिर से इसको रीड करेंगे और एक्सरसाइज की प्रैक्टिस खुद करेंगे।